नमस्कार, आज हम बात करेंगे गुर्दे की पथरी यानी किडनी स्टोन और उसके दर्द के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे शरीर में बॉडी में दो गुर्दे दो गुर्दे होते हैं, जो दो गुर्दे फ्लैंक रीजन में स्थित होते हैं। इन गुर्दों का काम यूरिन का प्रोडक्शन करना होता है। यहाँ से यूरिन जो प्रोड्यूस होती है वो यूरेटर के माध्यम से यूरिनरी ब्लैडर में पहुँचती है। ये यूरेटर का हिस्सा है। यूरेटर का अपर एंड चौड़ा होकर चौड़ा हो जाता है, जिसे हम रीनल पेल्विस कहते हैं। और ये रीनल पेल्विस चौड़ा हिस्सा फिर कई सारे छोटे छोटे ब्रांचों में या खानों में बढ़ता है, जिसको हम बोलते हैं कैलिक्स। यानी ये छोटे छोटे कैलिक्स, इनको ये मेजर कैलिक्स है और बहुत सारे माइनर कैलिक्स ये खाने होते हैं। गुर्दे की पथरी का बनने की शुरुआत इन्हीं कैलिक्स में ही होती है। सबसे पहला जो स्टोन बनता है वो कैलिक्स में बनता है। आप ये देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे गुर्दे के अंदर बहुत सारे फिल्टर्स होते हैं, जिसको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। नेफ्रॉन का काम होता है ब्लड को फिल्टर करना, यानी खून को छानना, और खून के छानने से ही यूरिन का प्रोडक्शन होता है। ये नेफ्रॉन्स, बहुत सारे नेफ्रॉन, एक गुर्दे में करीब 10 लाख नेफ्रॉन होते हैं। ये सारे नेफ्रॉन्स जो है आपस में बंडल बनाकर एक, एक अल्टीमेटली एक रीनल पैपिला में खुलते हैं। इसे ये पैपिलरी रीजन है, यहाँ बहुत सारे नेफ्रॉन एक साथ खुलते हैं। ये देखिए नेफ्रॉन की ओपनिंग है, और ये सा, ये सारे नेफ्रॉन, ये जो इस रीजन को जिसको पैपिला बोलते हैं, पैपिला और कैलिक्स के जंक्शन पे ही स्टोन बनने की शुरुआत होती है। सो स्टोन बनता कैसे है? स्टोन बेसिकली किडनी स्टोन जो है वो यूरिन में पाए जाने वाले विभिन्न क्रिस्टल्स हैं, कैल्शियम के ऑक्सलेट, कैल्शियम फॉस्फेट और यूरिक एसिड। इनसे इन क्रिस्टल्स की जब कंसंट्रेशन बहुत बढ़ जाती है तो ये क्रिस्टल्स जो है, ये, ये देख रहे हैं आप, बहुत सारे क्रिस्टल्स हैं। जब ये क्रिस्टल्स आपस में जुड़ने लगते हैं, जब इनकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है, और इनके जुड़ने के, इनके आपस में इनके फ्यूजन से धीरे धीरे समय समय स्टोन बनने लगते हैं। और स्टोन जो है बहुत तरीके के होते हैं, बहुत उनके डिफरेंट केमिकल कंपोजिशन के आधार पर, उनके आकार के आधार पर, उनके साइज के आधार पर डिफरेंट तरीके के स्टोन हो सकते हैं, जैसे calcium oxalate, calcium phosphate, struvite stone, uric acid stone etcetera. ये स्टोन जो कैलिक्स में जब स्टोन बनने की शुरुआत होती है तो यहाँ यहीं पर ये धीरे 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 लेयर बाय लेयर ग्रो भी करते हैं, इनकी मोटाई धीरे धीरे बढ़ती रहती है और इनका ग्रोथ जो है महीनों में और कई कई सालों में होता रहता है। कुछ स्टोन जो छोटे आकार के होते हैं, कुछ स्टोन हो सकता है यहीं छोटे आकार के, जब इस अवस्था में ही यहीं से कैलिक्स से छूट जाते हैं, पैपिला में अमूमन ये स्टोन पैपिला में चिपके रहते हैं और जब जैसे से बड़े हो जाते हैं, भारी हो जाते हैं, तो यहाँ पैपिला से छूट जाते हैं और छूट कर ये पानी में बहते, यूरिन में बहते हुए आगे की तरफ बढ़ जाते हैं। यदि ये स्टोन बहुत छोटे आकार का, जैसे यहाँ चित्र में देख पा रहे हैं हम लोग, ये बहुत छोटे आकार का स्टोन है और ये छोटा स्टोन यूरेटर के साइज के तुलना में बहुत छोटा है। संभावना यही है ये स्टोन कहीं आप ये देख सकते हैं कि ये स्टोन इस यूरेटर के ल्यूमेन की तुलना में बहुत छोटा है और ये स्टोन अमूमन इस ये कहीं रुकावट नहीं डालेगा, ये स्वतः बिना किसी रुकावट के यूरिन के प्रवाह के साथ निकल जाएगा। इस तरीके के स्टोन शरीर से स्वतः निकलते रहते हैं और हमें पता भी नहीं चलता, बिल्कुल भी एहसास नहीं होता कि ऐसे स्टोन हमारे शरीर से निकल रहे हैं। अमूमन जो स्टोन हमको तभी पता चलता है कि स्टोन का दर्द तभी होता है जब कोई स्टोन रुकावट डालता है, मेन ट्रैक यानी यूरेटर को रुकावट डालता है। यूरिन के मेन ट्रैक जो यूरेटर है इसको यदि कहीं रुकावट डालेगा तभी स्टोन का दर्द होगा। यदि कोई स्टोन कैलिक्स में है तो ये कोई दर्द नहीं करेगा, यदि ये यूरेटर को रुकावट नहीं डाल रहा तो भी ये दर्द नहीं करेगा। सिर्फ दर्द और दर्द तभी होता है जब ये यूरेटर को ब्लॉक करता है, रुकावट डालता है। तो हम देख पा रहे हैं कि ये स्टोन बहुत छोटे आकार का है। इस तरीके के स्टोन, ज़्यादातर स्टोन शरीर में, ज़्यादातर स्टोन जो 80 से 90 परसेंट, अस्सी परसेंट स्टोन इसी आकार के होते हैं, ये स्वतः निकलते रहते हैं जिनका हमें एहसास ही नहीं होता। तो 80% स्टोन जो है इस छोटे आकार के होते हैं और ये स्वतः अपने आप निकल जाते हैं और हमें इनमें किसी ऑपरेशन या किसी दवा की जरूरत भी नहीं पड़ती। लेकिन यदि स्टोन कैलिक्स में रहते हुए काफ़ी बड़ा हो जाता है, वहाँ ग्रो कर जाता है और काफ़ी बड़ा होने के बाद वहाँ कैलिक्स से छूट कर जब बाहर आता है, तब चांस ये होता है कि ये यूरेटर के ल्यूमेन, यदि ये यूरेटर के ल्यूमेन से, यूरेटर के ल्यूमेन से बड़ा है तो ये यूरेटर में फंस जाता है और ये रुकावट डालता है। इस रुकावट के डालने की वजह से ही दर्द होता है। तो स्टोन जब तभी दर्द करेगा जब वो यूरेटर को ब्लॉक करेगा। कैलिक्स में पाए जाने वाले स्टोन कभी दर्द नहीं करेगा। आप देख पा रहे हैं ये स्टोन्स काफ़ी स्पेकुलेटेड है, इसमें स्पाइक्स है, नुकीली है, नुकीला स्टोन है। जब ये यूरेटर से निकलता है तो यूरेटर की ल्यूमेन को, यानी यूरेटर की म्यूकोसा, यूरेटर की लाइनिंग को खरोंचे भी डालता है, जिसकी वजह से यहाँ पर ब्लीडिंग भी शुरू हो सकती है, हिमेचूरिया भी हो सकता है। अब जानते हैं जब ये यूरेटर की यात्रा यहाँ से शुरू होती है, स्टोन की यात्रा यहाँ से शुरू होती है, किडनी के पेल्विस से, कैलिक्स से होते हुए, पेल्विस से होते हुए, लंबी यात्रा करते हुए, यूरेटर के लंबी यात्रा यहाँ से होते हुए ये अल्टीमेटली ब्लैडर में आ जाता है। ब्लैडर से निकल जाने के बाद ये यूरिन से आराम से पास हो सकता है। लेकिन यूरेटर की यात्रा काफ़ी लंबी हो सकती है इसकी, और इसमें कई जगह नैरो एरिया भी होते हैं। इन नैरो एरिया में जब स्टोन नैरो एरिया में आता है तब अमूमन रुकावट यहीं पर डालता है। ये नैरो एरिया एक तो सबसे ऊपर हिस्सा अपर यूरेटर में पीयूजे एरिया बोलते हैं, इस पीयूजे एरिया में रुकावट होती है। इसके बाद मिडिल यूरेटर में जहां पर यह धमनी जाती है, क्रॉस करता है यूरेटर इस धमनी को, वहां पर रुकावट होती है, इसको मिड यूरेटर वाले साइड बोलते हैं। और इसके बाद आखिरी, सबसे आखिरी हिस्सा जो होता है यूरेटर का, ये सबसे नैरो होता है और यूरेटर स्टोन अक्सर इसी जगह, जिसे वीयूजे एरिया बोलते हैं, वीयूजे यानी वेजाइको यूरेट्रिक जंक्शन एरिया बोलते हैं, इस एरिया, ये एरिया सबसे नैरो एरिया होता है और स्टोन अमूमन यहीं पर रुकावट डालते हैं। अब जानते हैं कि किडनी का स्टोन कैसे पहचाने कि ये किडनी का स्टोन का दर्द है। किडनी का स्टोन का दर्द जो होता है उसका करेक्टरिस्टिक फीचर है कि वो, वो दर्द हमेशा फ्लैंक रीजन में होगा, यानी इस, इस रीजन को फ्लैंक बोलते हैं। ये रीजन यहाँ से, आ, ये इस रीजन से यहाँ से दर्द का शुरुआत अमूमन यहाँ से होती है और ये दर्द धीरे धीरे नीचे की तरफ ग्रॉइन एरिया में भी पहुंच, पहुंचता है और ग्राउंड, ग्राउंड एरिया से ग्रो-, ग्रॉइन से होते हुए ये जेनिटेलिया यानी पेशाब वाली जगह तक, जेनिटेलिया तक भी दर्द पहुंच जाता है। कभी-कभी ये दर्द थोड़ा बहुत जेनिटेलिया और मिड, मिड ऑफ थाई में भी आ सकता है। इसके अलावा हमेशा जब, जब दर्द बहुत तेज होता है, बहुत ते-, तेज दर्द होता है, तो उस कंडीशन में, उस स्थिति में दर्द के साथ साथ वोमिटिंग भी होती है। साथ साथ जब ये स्टोन पास होता है यूरेटर में तो पेशाब में खून भी आ सकता है, जिसे हेमेचूरिया बोलते हैं। तो ये तीन, ये दर्द की स्पेसिफिक साइट, वोमिटिंग और हेमेचूरिया, ये ट्रायड करेक्टरिस्टिक है। ये दर्द को कैसे विभेद करें कि ये किडनी स्टोन का दर्द है या पीठ के दर्द का, बैक पेन है। बैक पेन हमेशा यूजली किडनी का जो स्टोन का दर्द होता है हमेशा एक साइड में होता है, यूजली एक साइड में ही होगा, लेकिन जो बैक पेन होगा वो अमूमन दोनों साइड में हो सकता है। दूसरी बात, ये पोस्चर से रिलेटेड होगा। बैक पेन में किसी न किसी खांसने, छींकने से या किसी स्पेशल पोजीशन बदलने पे दर्द एग्रेवेट होता है, जबकि किडनी के पेन में, किडनी के जो स्टोन का पेन होता है उसमें दर्द किसी पोजीशन से रिलेटेड नहीं होता। मरीज किसी भी पोजीशन में रहे, चाहे वो लेटे, उठे, बैठे, करवट बदले, उसका दर्द एक बराबर रहता है, किसी भी कंडीशन से रिलीव नहीं होता। और नेक्स्ट ये है कि ये दर्द आखिरकार होता क्यों है, किस तरह से किडनी का स्टोन का दर्द क्यों होता है, इसकी शुरुआत कैसे होती है। जैसे ही यूरेटर में कोई स्टोन आके फंसता है तो यूरेटर में ब्लॉकेज शुरू हो जाती है और यूरेटर में ब्लॉकेज होने से उसमें यूरिन का इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, एक प्रेशर जनरेट होता है। उस प्रेशर को किडनी सेंस करती है और किडनी के अंदर एक प्रोस्टाग्लैंडिन नामक केमिकल्स निकलने लगता है। ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स निकलने का उद्देश्य ये होता है कि किडनी चाहती है कि किडनी में और ज़्यादा ब्लड फ्लो हो और ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस हो, ताकि ये स्टोन फ्लश आउट हो सके। इस प्रयास में प्रोस्टाग्लैंडिन जब निकलता है और ढेर सारा ब्लड, किडनी का ब्लड फ्लो बढ़ जाता है और किडनी में यूरिन प्रोडक्शन बढ़ जाता है। इसकी वजह से, ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस होने की वजह से और साथ में यूरेटर आगे यूरेटर ब्लॉक होने की वजह से किडनी के अंदर प्रेशर जनरेट होता जाता है। किडनी के अंदर प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से किडनी फूलने लगती है और इसकी वजह से किडनी का पेन होता है। अमूमन ये दर्द चार से पाँच घंटे बाद धीरे धीरे अपने आप ही शांत होने लगता है। इसकी वजह यह है कि किडनी कुछ देर तक तो कंपेंसेट करती है, किडनी कुछ देर तक प्रयास करती है कि ये रुकावट हट जाए, लेकिन जब किडनी को एहसास होने लगता है कि ये रुकावट नहीं हटने वाली है तो किडनी स्वतः एक ऑटो शटडाउन मोड में चली जाती है और अपने ब्लड फ्लो को उस, उस, जिस साइड दर्द होता है उस साइड की किडनी ऑटो शटडाउन मोड में एक तरह से चली जाती है और इसके बाद धीरे धीरे उसमें यूरिन का प्रोडक्शन कम हो, बहुत कम हो जा, कम हो जाता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि यदि आप दर्द खत्म हो गया, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं माने कि ये पथरी निकल गई है। हो सकता है साइलेंट स्टोन वहाँ पड़ा रहे और ये धीरे धीरे किडनी को डैमेज करता रहे। इसलिए बहुत आवश्यक है कि एक बार दर्द खत्म होने के बाद भी जांच कराना जरूरी है कि ये स्टोन पास हुआ है या नहीं पास हुआ।
यदि दर्द हो रहा हो तो क्या करें? इसमें मुख्य दवा जो सब हमें मुख्य उद्देश्य है प्रोस्टाग्लैंडिन्स को हमें इनहिबिट करना है, इसलिए प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर्स के रूप में हम जो जो दवाएं इस्तेमाल करते हैं वो नॉन NSAIDs drugs होते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs. उसमें जो मुख्य ड्रग है वो डाइक्लोफेनाक यानी वोवरान है। Voveran injections, intramuscular injections acute pain में बहुत अच्छा काम करता है और पेन सबसाइड करने के लिए मुख्य दवाई है। अब क्या संभावना है कि जो किडनी का दर्द है या स्टोन ये पास हो जाएगा, कितने साइज के स्टोन अमूमन पास हो जाते हैं और क्या संभावना है कि ये स्टोन पास हो जाएगा और कितने दिन में पास हो जाएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस स्लाइड के माध्यम से मैं ये इसका आंसर देने की कोशिश करूंगा। स्टोन निकलने की संभावना ये डिपेंड करती है कि स्टोन का साइज क्या है और आ, उसकी पोजीशन क्या है, वो स्टोन किस यूरेटर के किस पोजीशन पे फंसा हुआ है और उसका साइज क्या है। अमूमन जो स्टोन दो एम एम से छोटे हैं उनकी संभावना ये होती है कि वो आ, सिर्फ मीन सात से आठ दिन एक हफ्ते के अंदर ज़्यादातर स्टोन पास ही हो जाएंगे। लेकिन यदि स्टोन चार से छः एम एम का स्टोन है तो दो से तीन हफ्ते भी लग सकते हैं उसको पास होने में। और ऐसे स्टोन में 50% चांस होता है कि उनमें कोई ना कोई सर्जिकल इंटरवेंशन कुछ ना कर, कर, कुछ करना पड़े, या 50% चांस है कि वो स्वतः निकल जाए, 50% चांस है कि उनको निकालने के लिए किसी न किसी सर्जरी की जरूरत पड़े। लेकिन जो स्टोन छः एम एम के ऊपर हैं, यानी स्टोन लार्जर देन सिक्स एम एम, वो स्टोन की निकलने की संभावना बहुत कम होती है। और इस तरीके के स्टोन में ज़्यादातर चांस यही होता है कि किसी न किसी सर्जिकल प्रोसीजर की जरूरत पड़ सकती है ऐसे स्टोन को निकालने के लिए। आप kidney stones यदि लंबे समय तक रुका रहता है, रुकावट रहता है, तो धीरे धीरे किडनी खराब हो सकती है, उसमें पानी इकट्ठा होने लगता है। इस अवस्था को, इस कंडीशन को हाइड्रोनेफ्रोसिस बोलते हैं, यानी गुर्दे में पानी इकट्ठा होना। आप यदि स्टोन ब्लॉकेज है तो पहले धीरे धीरे पानी इकट्ठा होता है, ये हाइड्रोनेफ्रोसिस की अवस्था है, जिसमें ये ग्रेड ग्रेड वन हाइड्रोनेफ्रोसिस, फिर ग्रेड टू हाइड्रोनेफ्रोसिस होती है, फिर धीरे धीरे और पानी भरता जाता है तो इसे ग्रेड थ्री हाइड्रोनेफ्रोसिस बोलते हैं। और फिर किडनी में इतना पानी भर जाता है और इसकी वजह से, प्रेशर की वजह से धीरे धीरे इस किडनी का ये पैरेन्काइमा जो देख रहे हैं धीरे धीरे पतला होने लगता है और गुर्दे को नुकसान पहुंचने लगता है। तो लंबे समय तक स्टोन की रुकावट होने से गुर्दा डैमेज हो सकता है, इसलिए बिल्कुल ख्याल रखें। यदि स्टोन आपके स्टोन का दर्द हो रहा है तो बिल्कुल लापरवाही मत बरतें। बहुत आप दो से तीन हफ्ते तक मैक्सिमम वेट करें। ये दो से तीन हफ्तों में मेडिसिन के माध्यम से या स्वतः स्टोन नहीं निकलता है तो अपने गुर्दे की रक्षा हेतु urologist के पास जाएं। जैसा वो urologist सलाह दे रहा है, यदि वो सर्जरी की सलाह दे रहा है तो कृपया उसे जरूर मानें, क्योंकि ये आपके गुर्दे की सुरक्षा का सवाल है। धन्यवाद।